the term of particle is given by the equation y is equal to 3 sin omega t plus 4 cos omega t the amplitude is amplitude कितना होगा इसमें यह पूछा है वापस देखते हैं यहाँ पर देखो दोनों पहले sin में convert कर सकते हैं या फिर cos में convert कर सकते हो तो पहले आपन sin में convert कर देता हूँ तो मैं एक की बात करता हूँ तो यह मेरा है 3 sin omega t right okay और दूसरे की बात करता हूँ यहाँ पर मैं y1 लिख लेता हूँ और y2 की बात करता हूँ तो 4 cos omega t है इसको आप sin में convert कर सकते हो इसको साइन में convert कर सकते हैं यह क्या जाएगा यह जाएगा 4 sin omega t plus 5 by 2 right तो देखो दोने equation अपने पास मिल दे इसका amplitude 3 है इसका amplitude 4 है और angle 5 by 2 है तो a1 है मेरा पास 3 a2 है मेरा पास 4 और angle है मेरा पास 5 by 2 आपको पता ही है कि एक इस तरफ 3 है एक इस तरफ 4 है तो resultant क्या आएगा resultant इ नहीं पता है तो अपने वापस formula लगा के निकाल सकते हैं root of a1 square plus a2 square plus 2 a1 a2 cos of 5 इस तरफ से निकाल सकते हैं ओके तो यह अपने पास answer वही आएगा क्या आएगा 4 का square यह 16 plus 3 का square यह 9 और यह 5 आजाएगा तो amplitude तो होगा अपना 5 amplitude क्या आएगा 5 आएगा